फाइव देखा जाए, कह रहा है निम्नलिखित समांतर श्रेणी के पदों की संख्या निकले। पहला ही देखते हैं, मान लेते हैं माना एपी में कुल कुल एन पद है, एन पद है। तो यहाँ देखो प्रथम पद प्रथम पद यानी कि ए का मान आपका हो जाएगा अठारह, सार्वंतर सार्वंतर यानी कि डी का मान होगा A two minus A one यानी कि पंद्रह पूर्णांक एक बट्टा दो और माइनस में अठारह। चलिए पंद्रह दूना तीस एक इकतीस बट्टा दो और माइनस का अठारह, यानी एलसीएम लेंगे दो तो हो जाएगा इकतीस माइनस अठारह दूना छत्तीस ना, माइनस का पाँच बट्टा दो, सारा अंतर आ गया माइनस का पाँच बट्टा दो, डी बराबर माइनस का पाँच बट्टा दो। अच्छा अब क्या निकालना है इसमें, तो इसमें कितने पद है ये, तो चूंकि एनवा पद यही ना होगा आपका, माइनस का चौवालीस पूर्णांक एक बट्टा दो, एनवा पद को टी एन से भी लिख सकते हैं, टी एन बराबर माइनस का चौवालीस पूर्णांक एक बट्टा दो, टी एन बराबर हो जाएगा A plus N minus one into D, N भी लिख सकते थे, कोई दिक्कत नहीं है। चौवालीस दूना अट्ठासी, एक नवासी हो जाएगा, नवासी बट्टा दो, ठीक है। चलिए आगे सॉल्व करते हैं। तो ए का वैल्यू कितना है, तो ए का वैल्यू आपका अठारह है, यहाँ रख दो अठारह प्लस एन माइनस वन और डी के जगह पे माइनस का पाँच बट्टा दो बराबर है माइनस का नवासी बट्टा दो, प्लस का अठारह उधर जाके माइनस का अठारह हो जाएगा ना, तो एन माइनस वन गुना माइनस पाँच बट्टा दो बराबर एलसीएम लेंगे इधर माइनस का नवासी बट्टा दो और माइनस का अठारह का, इसको पहले वैसे ही लिख दो। चलिए तो उधर एलसीएम लेंगे तो दो माइनस का नवासी माइनस का छत्तीस, ये दो से दो कट गया, एन माइनस वन और ये माइनस का फाइव है इंटू में और बराबर में इन दोनों को जोड़ दो तो नौ छः पंद्रह पाँच एक आठ तीन ग्यारह एक बारह माइनस का एक सौ पच्चीस, ये ले जाएंगे भाग में तो एन माइनस वन बराबर माइनस का एक सौ पच्चीस बट्टा में माइनस का पाँच, काट देंगे पच्चीस बार में, ये जाकर जुड़ जाएगा, एन बराबर छब्बीस आ जाएगा, एन का मान छब्बीस, यानी पदों की संख्या आ गई। अतः यहाँ लिख सकते हैं पदों की संख्या, पदों की संख्या जो है वह कितनी है, पदों की संख्या वह छब्बीस है, छब्बीस पद है टोटल। समझ गए, इसका सेकंड बना लेना। क्वेश्चन।